हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपका 1000 फॉलोअर्स कंप्लीट हो गया है तो वहाँ पर आप अपने स्टार से पैसे कमा सकते हो Facebook रील्स के ज़रिए या Facebook पर वीडियो अपलोड करके। अगर 1000 फॉलोअर्स कंप्लीट हो गए हैं आपके, तो आप वहाँ पर Facebook स्टार के ज़रिए जो स्टार का ऑप्शन आता है उसके ज़रिए आप पैसे कमा सकते हो। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो जो ऑप्शन होता है स्टार वाला, उसे ऑन कैसे किया जाए, उसकी जो सेटिंग होती है, उसमें क्या-क्या डिटेल्स भरी जाती है, सारा प्रोसेस आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। अगर आप, आप भी अपने जो मतलब कि स्टार का ऑप्शन अगर आपको मिल गया है, 1000 फॉलोअर्स आपके कंप्लीट हो गए हैं, तो आप भी स्टार वाला ऑप्शन पा सकते हो। तो उसमें आपको क्या-क्या सेटिंग करनी है, क्या-क्या उसमें जानकारी, क्या-क्या डिटेल्स, कैसे बैंक अकाउंट अपडेट करना है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिए, कहीं पर भी स्किप करोगे तो आप स्टार वाला ऑप्शन तो मिल जाएगा, लेकिन वहाँ पर जो आपका पेमेंट है वो हो सकता है कि आपके बैंक अकाउंट में ना मिले। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वहीं पर आपको सब कुछ दिखाएंगे कि कैसे आप स्टार मोनेटाइजेशन को चालू कर सकते हो। चलिए मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो हेलो दोस्तों, मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका हूं। तो यहाँ पर जब आप Facebook ओपन करिएगा, Facebook ओपन करने के बाद जब आप होम पेज पे आ जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर ऊपर कोने में आपकी प्रोफाइल दिखेगी, उस पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा प्रोफेशनल मोड का एक ऑप्शन, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसी में यहाँ पर professional mode, sorry professional dashboard का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर लिखा होगा प्रोफेशनल डैशबोर्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने ये आ जाएगा इंटरफेस। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, नीचे आ जाना है। यहाँ पर आ जाएगा टूल टू ट्राई वाले ऑप्शन में स्टार का ऑप्शन। यहाँ पर जो स्टार्स का ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप इस पर स्टार वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा गेट स्टार्ट वाले ऑप्शन का। तो सिंपली अब आपको देखिए गेट स्टार्ट वाले का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। गेट स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर गेट स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है लीगल फर्स्ट नेम, मतलब कि आपका जो नाम है वो ओरिजिनल नाम क्या है वो डालना है आपको। आपने Facebook अकाउंट भले ही किसी नाम से बनाया, लेकिन आपका जो आधार कार्ड पे है वो नाम एंटर करना है आपको। यहाँ पर फर्स्ट नेम, यहाँ पर जो फर्स्ट नेम डालना है, फिर यहाँ पर लास्ट नेम डाल देना है, फिर अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालना है, फिर कंट्री यहाँ पर डाल देना है। कंट्री मतलब इंडिया, यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। कंट्री मतलब देश होता है, तो यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट करना है। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपना पहला नाम डालिएगा, फिर last name, first name, last name, date of birth, इतना डालने के बाद नीचे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर जो नेक्स्ट का ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है आपको। जब आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो वो सब डालने के बाद यहाँ पर इंडिया आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बिजनेस टाइप का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जो फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर फिर से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम ऊपर का आ जाएगा, नीचे लास्ट नेम आ जाएगा, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपका दिखा दिया जाएगा। और यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको एड्रेस डालना है और यहाँ पर सिटी, यहाँ पर सिटी डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको इस स्टेट का यहाँ पर स्टेट डाल देना है, आप किस राज्य से हो। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने ज़िले का पिन कोड डाल देना है, यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर, यहाँ पर ईमेल आईडी और यहाँ पर permanent account number, PAN card का नंबर यहाँ पर डालना है। जो पैन कार्ड आपका है उसका नंबर डालना है पैन कार्ड का। उसके बाद आपको यहाँ पर जो जीएसटी नंबर है यहाँ पर कुछ भी नहीं डालना है और नीचे यहाँ पर टिक मार्क इस तरीके से करना है और नेक्स्ट वाला ऑप्शन जो है इस पर क्लिक कर देना है। चलिए मैं फटाफट डाल लेता हूँ। जब वो सब डालने के बाद तो आप यहाँ पर आ जाओगे choose how how you do like to get paid, मतलब जो आपका वीडियो का पैसा मिलेगा स्टार के ज़रिए वो आप कैसे लेना चाहोगे, बैंक अकाउंट में लेना चाहते हो या पेपल के अकाउंट में लेना चाहते हो। तो अगर आप इंडिया से हो तो आप बैंक अकाउंट में ही लेना पसंद करोगे। तो यहाँ पर ऑप्शन दो मिल जाते हैं, फर्स्ट वाला मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट, दूसरा वाला लिंक योर पेपल अकाउंट. तो आपको सिंपली जो लिखा फर्स्ट वाला ऑप्शन है मैनुअली लिंक बैंक अकाउंट का जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर देखिए जब आप उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लोडिंग लेने के बाद आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर इंडिया ही रहने देना है कंट्री में फर्स्ट वाले में, और यहाँ पर अकाउंट नंबर आपको डालना है, अकाउंट नंबर, यहाँ पर अकाउंट होल्डर नेम डालना है। यहाँ पर जो है अकाउंट होल्डर नेम मतलब कि आप जिसका भी अकाउंट ऐड करोगे उसका नाम यहाँ पर डालना है, अकाउंट का नाम मतलब जो अकाउंट है वो किसके नाम पे है वो डाल देना है। स्विफ्ट कोड डालना है। स्विफ्ट कोड क्या होता है कि जब आप डॉलर का पैसा इंडिया में लेना चाहते हो, जो करेंसी होती है डॉलर की, उसको लेने के लिए आपको स्विफ्ट कोड की ज़रूरत पड़ती है यहाँ पर। तो स्विफ्ट कोड आपको बैंक के थ्रू मिल जाएगा, अपने बैंक में जाइएगा, उस बैंक का स्विफ्ट कोड उनसे पूछिएगा, वो आपको बता देंगे। वहाँ पर बैंक पर जाइएगा आपको स्विफ्ट कोड मिल जाएगा। स्विफ्ट कोड डालने के बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर डालिएगा, जो आपका बैंक अकाउंट नंबर है वो डालिएगा। यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर, यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर रहेगा, यहाँ आपके बैंक का स्विफ्ट कोड रहेगा और यहाँ पर जिसके जिसका अकाउंट उसका नाम यहाँ पर रहेगा। जो अकाउंट यहाँ पर ऐड करोगे किस बंदे के नाम पे वो अकाउंट है उसका नाम यहाँ पर डालिएगा। इतना डालने के बाद यहाँ पर देखिए लिंक पेमेंट मेथड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं फटाफट डाल लेता हूँ यहाँ पे। जैसे आप आपका bank account link to payment method पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो आपका बैंक अकाउंट है वो ऐड हो जाएगा। फिर यहाँ से बोला जाए ऐड योर टैक्स इन्फॉर्मेशन, यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा है ऐड योर टैक्स इन्फॉर्मेशन. तो यहाँ पर आप जो टैक्स है वो इन्फॉर्मेशन ऐड कर सकते हो। ऐड टैक्स इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करोगे यहाँ पे तो यहाँ पर आपको जो टैक्स इन्फॉर्मेशन मतलब कि जो आप अदर कंट्री का पैसा लेना चाहोगे उसका टैक्स यहाँ पर आपको ऐड करना होता है। तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि जो कैसे आप टैक्स इन्फॉर्मेशन को ऐड करोगे।
यहाँ पर जो ऐड करने का तरीका है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये जो वीडियो हो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए जब आप बैक आ जाओगे तो यहाँ पर ओके कर दोगे, ओके पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है वो हो चुका है। अब ये जो स्टार का ऑप्शन है वो रिव्यू में गया है, यहाँ पर देख, देख सकते हो इन रिव्यू, इस पर क्लिक करोगे तो ये जो है ये रिव्यू में चला गया है। Your application has sorry your application is being review, ये Facebook की टीम रिव्यू करेगी, उसके बाद जो आपका ये Facebook स्टार का ऑप्शन है उसे स्टार्ट कर दिया जाएगा यहाँ पे, और वहाँ पर आप Facebook के ज़रिए स्टार के ज़रिए पैसे अर्न कर सकते हो। उसके बाद सीधे वो पैसा आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो इसी प्रकार से आप यहाँ पर स्टार मोनेटाइजेशन को करवा सकते हो। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।